हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि मैं ये ड्रामा पर डे पोस्ट क्यों नहीं कर रही। एक्चुअली ये ड्रामा ऑन एयर है। जैसे इसके नए एपिसोड अपलोड होते हैं वैसे ही मैं भी इस ड्रामा के नए एपिसोड अपलोड कर देती हूँ, इसलिए थोड़ा सब्र रखिए क्योंकि मुझे भी ये ड्रामा बहुत ही पसंद है। इसके जैसे ही नए एपिसोड आ जाएंगे वैसे ही मैं पोस्ट कर दिया करूँगी। आगे नाम ऑफिस जा रही होती है तो कुआ उस पर नजर रख रहा होता है, वो भी अदीस के कहने पर, ताकि वो उसकी पल पल की खबर जाकर अदीस को दे सके। और कुआ उसका पीछा कर ही रहा होता है कि तभी वहाँ पर कौन आ जाता है और वो कुआ को कंपनी में देखकर हैरान हो जाता है और यहाँ पर फिर से वो कुआ को अपनी बातों से पकाने लगता है। तो कुआ उसकी एक बात का भी जवाब नहीं देता क्योंकि उसे कौन की बातों में जरा सा भी इंटरेस्ट नहीं होता, उल्टा उसे गुस्सा दिखाकर वहाँ से चला जाता है। कौन को ये बात थोड़ी अजीब लगती है कि कुआ इस कंपनी में काम करता है, पर वो इस बात पर ज्यादा ध्यान नहीं देता और अपने रास्ते चला जाता है। आगे सारे लोग इस नए प्रोजेक्ट के लिए प्लॉट देखने के लिए आते हैं तो वहाँ पर पीनान भी आता है। तो नाम पीनान को देखकर बहुत ही खुश होती है। आगे पीनान सबके सामने नाम की काम की खूब तारीफ करता है क्योंकि नाम अपने काम में बहुत ही माहिर होती है और पीनान नाम की तारीफों के पुल बांधने से पीछे नहीं हटता। तो नाम को अपने भाई के मुंह से इतनी तारीफ सुनकर बहुत ही अच्छा लगता है। आगे वो लोग अपने काम पर चले जाते हैं तो पीनान का फा और नाम का एक दूसरे के करीब आना और एक दूसरे से हंस हंस कर बात करना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा होता है और उसे जलन हो रही होती है। आगे सारे लोग काम खत्म करके डिनर करने के लिए जाते हैं तो के यहाँ पर जानबूझकर नाम को ये जताने की कोशिश करती है कि पीनान की लाइफ में उसकी भी जगह है और पीनान उसकी और उसकी बेटी के साथ धीरे धीरे क्लोज हो रहा है। तो नाम को ये बात सुनकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, लेकिन जब उसे पता चलता है कि पीनान जितनी बार भी के से मिला है उतनी बार उसने सिर्फ उसकी ही बातें की है, ये बात जानकर नाम को बहुत ही अच्छा लगता है। इधर फा भी नाम पर लाइन मारने का एक मौका नहीं छोड़ता और पीनान को फा को देखकर बहुत ही गुस्सा आ रहा होता है कि ये लड़का उसकी बहन का पीछा क्यों नहीं छोड़ रहा, वो हमेशा उसकी बहन के आगे पीछे ही क्यों मंडराता रहता है। आगे यही सारी बातें चल रही होती है कि तभी बेबी के गले में स्ट्रॉबेरी फंस जाती है तो पीनान अपनी सूझबूझ से उसके गले से स्ट्रॉबेरी बाहर निकालता है क्योंकि पीनान ने बचपन में जान बचाने के लिए बहुत सारी तकनीकें सीखी थी, क्योंकि उसे हमेशा डर लगा रहता था कि अगर उसके सामने नाम को कुछ हो गया तो वो उसकी हेल्प नहीं कर पाएगा, इसलिए वो जान बचाने के वो सारे तकनीकें सीखता है ताकि मुश्किल घड़ी में वो नाम की जान बचा सके और उसे सेफ रख सके। और आज उसका ये तरीका भी काम आया। आगे बीबी की हालत ठीक नहीं होती तो पीनान उसे उसकी माँ के साथ हॉस्पिटल लेकर जाता है उसका चेकअप करवाने के लिए। आगे फा नाम को कहता है तुम्हारा भाई तो कमाल का है, उसने इस सिचुएशन को कितने अच्छी तरह से संभाला। तो नाम कहती है मेरा भाई सच में कमाल का है, उसने ये सारी तकनीकें भी सिर्फ मेरे लिए ही सीखी थी क्योंकि उसे डर लगा रहता था कि कहीं मुझे कुछ हो ना जाए। उन्होंने बचपन से आज तक मेरा बहुत ही ख्याल रखा है, उन्होंने हमेशा अपनी जान से ज्यादा मेरी परवाह की है, हमेशा मेरी ही खुशियों के बारे में सोचा है। अगर दुनिया में किसी को बेस्ट ब्रदर का अवार्ड मिलना चाहिए ना तो वो मेरे भाई को ही मिलना चाहिए क्योंकि मेरा भाई बहुत ही कमाल का इंसान है। आगे पीनान बेबी को हॉस्पिटल से लेकर आ जाता है और बीच पर जाकर उसके साथ खेलता है। जब नाम उन दोनों को एक साथ खेलते हुए देखती है तो उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता कि तभी वहाँ पर के आ जाती है और वो इनडायरेक्टली वे में नाम को कहती है कि मुझे तुम्हारा भाई बहुत ही पसंद है, क्या मैं तुम्हारे भाई को डेट कर सकती हूँ? तो नाम को ये बात सुनकर तो बहुत बड़ा धक्का ही लगता है, पर वो अपने आप को संभालते हुए कहती है ये पीनान की लाइफ है, पीनान अपनी लाइफ में किसे लाना चाहता है और किसे नहीं, ये उनका फैसला है। अगर वो आपके साथ रिश्ता रखना चाहते हैं, आपके साथ लाइफ में आगे बढ़ना चाहते हैं तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि जिसमें पीनान की खुशी है उसी में मेरी भी खुशी है। तो के को ये बात सुनकर बहुत ही अच्छा लगता है और वो अपनी बेटी और पीनान के साथ खेलने के लिए बीच पर चली जाती है। इधर नाम जब उन तीनों को एक साथ देखती है तो वो तीनों एक परफेक्ट फैमिली की तरह एक दूसरे के साथ मजे कर रहे होते हैं और ये बात नाम को बिल्कुल भी हजम नहीं हो रही होती कि तभी वहाँ पर फा आ जाता है और ये सब देख लेता है। तो वो नाम को समझाता है कि एक ना एक दिन तो उसके भाई की लाइफ में कोई ना कोई जरूर आएगा जिससे उसका भाई प्यार करेगा, जिससे उसके भाई की शादी होगी, उसके बाद उसका परिवार होगा जो उनके लिए सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट होगा, इसलिए उसे अब इन सब की आदत डाल लेनी चाहिए। तो नाम फा की सारी बातें सुन लेती है, पर उसे ये बात बिल्कुल भी हजम नहीं हो रही होती कि पी नान की लाइफ में उसकी जगह कोई और ले, क्योंकि नाम पी नान को किसी के साथ भी बांटना नहीं चाहती और वो यही बात जाहिर नहीं कर पा रही होती। आगे नाम को पी नान को लेकर बुरे बुरे ख्वाब आने लगते हैं कि कि, के उसके पी नान को उससे छीन रही है और पी नान अपनी लाइफ में इतना गुम हो गया है कि उसे अब नाम की कोई परवाह भी नहीं है और उसे अकेला छोड़कर अपनी ही दुनिया में मग्न हो गया है। और नाम यही सारे बुरे ख्वाब को देखकर पागलों की तरह चिल्लाने लगती है कि तभी वहाँ पर पी नान आ जाता है और वो नाम को शांत करता है और कहता है तुम्हें फिर से बुरा ख्वाब आया। तो नाम कहती है पी नान प्लीज मुझे छोड़कर मत जाना, अगर तुम मुझे छोड़कर चले गए तो मैं क्या करूंगी। तो पी नान कहता है तुम कैसी बातें कर रही हो, मैं तुम्हें छोड़कर क्यों जाऊंगा, मैं पूरी जिंदगी तुम्हारे साथ रहूंगा क्योंकि मेरी लाइफ में तुम्हारी जगह कोई और नहीं ले सकता, इसलिए शांत हो जाओ। तो नाम कहती है सच में ना आप मुझे कहीं भी छोड़कर नहीं जाएंगे। तो पी नान कहता है मेरे जीने की वजह तुम हो और मैं तुम्हें छोड़कर कहाँ जाऊंगा, इसलिए शांत हो जाओ। अगले दिन ऑफिस में फा नाम को डिनर पर इनवाइट करता है तो नाम उसके साथ डिनर करने के लिए चली जाती है। तो वहाँ पर वो दोनों ढेर सारी मस्तियाँ करते हैं और एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करते हैं। तो चांद इसी मौके का फायदा उठाकर नाम के पास उस सबूत का क्लू पहुंचा देता है ताकि नाम उस सबूत को खुद ढूंढे और खुद उसे पता चले कि उसके पेरेंट्स की मौत के पीछे किसका हाथ है। तो नाम चांद को ये सब करते हुए देख लेती है और वो उसके पीछे भागती है ताकि वो उसे पूछ सके कि आखिरकार ये सब क्या है। तो नाम उसके पीछे जैसे ही भागती है और वो चांद को जैसे ही देखती है तो उसके दौरे फिर से स्टार्ट होने लगते और उसे बचपन की वो सारी बातें याद आने लगती है कि ये तो वही बंदा है जिसने उसके घर पर हमला किया था और उसके पेरेंट्स को मारा था, और वो यही सब याद करके पैनिक करने लगती है। तो फा नाम को शांत करता है और उससे पूछता है कि क्या हुआ। दूसरी तरफ कुआ चांद को ये सारी हरकत करते हुए देख लेता है और कुआ को समझ में आ जाता है कि चांद ने नाम के पास कोई ना कोई सबूत जरूर छोड़ा है जिस वजह से उसका बॉस खतरे में आ सकता है। तो कुआ चांद के साथ लड़ाई करने लगता है और नाम को मारने के लिए जाने लगता है। तो चाँद उसे रोकने की कोशिश करता है, जिस चक्कर में इन दोनों में जमकर लड़ाई होती है। पर कुआ चाँद को घायल करके नाम को मारने के लिए जा ही रहा होता है कि तभी बीच में फा आ जाता है और इन दोनों के बीच भी जमकर लड़ाई होती है। पर फा कुआँ का सामना नहीं कर पाता कि तभी वहाँ पर पी नान भी आ जाता है अपनी बहन को बचाने के लिए। तो पी नान जैसे ही चाँद को देखता है, उसे देखकर तो उसे भी बहुत बड़ा सदमा लग जाता है। लेकिन पी नान अपने आप को संभाल कर नाम को संभालता है और कहता है कुछ भी नहीं हुआ, सब कुछ ठीक है, तुम शांत हो जाओ। तो यहाँ पर नाम पी नान को कहती है कि ये तो वही बंदा है जिसने हमारे घर पर हमला किया था और वो ये सारी बातें डर डर के कह रही होती है। तो पी नान उसे संभालता है और कहता है ऐसा कुछ भी नहीं है, वो वो बंदा नहीं है, तुम्हें गलत फहमी हुई है। आगे पी नान नाम को शांत करके पुलिस स्टेशन जाता है उस बंदे के खिलाफ रिपोर्ट लिखवाने के लिए। तो यहाँ पर पी नान फा को thank you कहता है कि अगर आज वो उसकी बहन के साथ नहीं होता तो पता नहीं उसकी बहन के साथ आज क्या हो जाता। तो फा यहाँ पर पी नान और नाम से माफी माँगता है कि नाम का अच्छे से ख्याल नहीं रख पाया। तो नाम कहती है इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है, तुमसे जितना हो पाया तुमने किया। तो फा उन लोगों से पूछता है कि क्या तुम लोगों को पता है कि नाम पर किसने हमला किया? तो, तो पीनान कहता है हमें कुछ भी नहीं पता और जिसने भी हमला किया है उसे पुलिस पकड़ लेगी, इसलिए तुम इस मामले से दूर रहो क्योंकि ये हमारा फैमिली मैटर है। और पीनान ये कहकर नाम को वहाँ से लेकर चला जाता है। आगे नाम इस हादसे की वजह से इतना डर गई होती है कि उसे लग रहा होता है कि कहीं वो लोग फिर से आकर उन दोनों को जान से ना मार डाले। तो पीनान नाम को समझाता है कि जब तक वो जिंदा है वो उसे कुछ भी होने नहीं देगा, इसलिए तुम टेंशन मत लो। तो नाम कहती है मुझे खुद से ज्यादा आपकी फिक्र हो रही है, आप तो मुझे बचा लोगे लेकिन आपका क्या, अगर आपको कुछ हो गया तो मैं तो जीते जी मर जाऊंगी। तो पीनान कहता है मुझे कुछ भी नहीं होगा और ना ही मैं तुम्हें कुछ होने दूंगा, अगर तुम्हें बचाते हुए मुझे कुछ हो भी गया तो भी मुझे इस बात का कोई गम नहीं होगा। तो नाम कहती है आप ऐसी बातें कैसे कर सकते हैं, अगर आपको कुछ हो गया तो मैं तो जीते जी मर जाऊंगी, आपको पता है ना कि आप मेरे लिए कितना इंपॉर्टेंट हो, इसलिए आइंदा से कभी भी ऐसी बातें अपनी जबान पर मत लाना, मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। आगे पीनान नाम को तो शांत कर देता है पर उसे ये बात खाई जा रही होती है कि अगर नाम को कुछ हो गया तो वो अपने आप को कभी भी माफ नहीं करेगा और उसे पूरा यकीन होता है कि ये सारा कारनामा उसके पापा का ही है। दूसरी तरफ नाम डिसाइड कर लेती है कि चांद ने जो उसे क्लू दिया है वो इस बारे में पीनान को बता देगी और वो इस बारे में पीनान को बताने के लिए जा ही रही होती है कि तभी वो देखती है कि पीनान खुद ही टेंशन में है। तो वो इस बारे में पीनान को नहीं बताती और वो पीनान से पूछती है कि आपने इतना ड्रिंक क्यों किया है, क्या कुछ हुआ है? तो पीनान उसे कुछ भी नहीं बताता और कहता है जब तक मैं जिंदा हूँ मैं तुम्हें कुछ भी होने नहीं दूंगा, इसलिए आराम से जाकर सो जाओ। तो नाम कहती है आप तो मुझे बचा लोगे लेकिन आपका क्या, अगर आपको कुछ हो गया तो मैं कैसे जीऊंगी, आपको पता है ना आप ही मेरी पूरी आप ही मेरी पूरी दुनिया हो, जब से वो एक्सीडेंट हुआ है तब से मैंने सिर्फ आपको ही अपना परिवार माना है, आप ही मेरे डैड हो, आप ही मेरे मॉम हो और आप ही मेरे भाई हो, सब कुछ सिर्फ आप ही हो, अगर आपको कुछ हो जाएगा तो मैं कैसे जीऊंगी। तो पीनान जैसे भाई वाली बात सुनता है तो उसे ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती और वो नाम को कहता है अब मैं तुम्हारा भाई बने नहीं रहना चाहता, मैं इस रिश्ते से तंग आ चुका हूँ, अगर वो हादसा नहीं हुआ होता तो आज हम दोनों भाई बहन नहीं बने होते और हमारे बीच की फीलिंग्स भी दूसरी होती। तो नाम जैसे ये सुनती है कि पीनान अब उसे अपनी बहन नहीं मानना चाहता ये और वो उसे नफरत करने लगा, ये बात जानकर तो वो रोने लगती है। तो पीनान कहता है, नाम प्लीज ऐसा मत सोचो, मैं चाहकर भी तुमसे नफरत नहीं कर सकता क्योंकि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ और दुनिया में ऐसी कोई भी चीज नहीं बनी जो हम दोनों के बीच आ सके। और पीनान ये कहकर नाम को Kiss करने लगता है, लेकिन वो उसे Kiss नहीं कर पाता और उसके कंधे पर जाकर सो जाता और वो दोनों इसी पोजीशन में सोफे पर गिर जाते हैं। तो नाम पीनान को अपने इतने करीब देखकर तो पूरी तरह से घबरा जाती है और बिना कुछ कहे अपने रूम में चली जाती है, क्योंकि जब भी वो पीनान के करीब जाती है तो उसका दिल जोरों से धड़कने लगता है और उसे समझ में नहीं आता कि आखिरकार उसके साथ क्या हो रहा है। दूसरी तरफ पीनान भी होश में ही रहता है और उसे अपनी इस हरकत पर बहुत ही शर्मिंदगी महसूस हो रही होती है कि वो नाम के साथ इस तरह की हरकत कैसे कर सकता, क्योंकि वो नाम के लायक बिल्कुल भी नहीं है और ना ही वो उसे डिजर्व करता है। इसलिए पीनान डिसाइड कर लेता है कि वो अपनी फीलिंग्स को नाम के सामने कभी भी जाहिर होने नहीं देगा और वो अपनी फीलिंग्स को छुपाने के लिए के को जरिया बनाता है, क्योंकि अगर वो इसी तरह क्योंकि अगर वो इसी तरह नाम के करीब जाता रहा तो वो अपनी फीलिंग्स को नहीं कंट्रोल कर पाएगा और ना ही उसे रोक पाएगा। इसलिए वो के को डेट करने की प्लानिंग करता है ताकि वो नाम से दूरी बना सके। जब बुरिन को इस बारे में पता चलता है तो वो पीनान को कहता भी है कि क्या वो सच में के को डेट करना चाहता है। अगर इस बारे में नाम को पता चल गया तो उसे बहुत ही बुरा लगेगा।
तो पीनान कहता है इसमें नाम को बुरा क्यों लगेगा, ये मेरी लाइफ है और मैं अपनी लाइफ में किसे लाना चाहता हूँ और किसे नहीं, ये मेरा फैसला होगा। तो बुरिन कहता है लेकिन आप तो अपनी खुशियों से पहले नाम की खुशियों को रखते हैं, तो फिर आज ऐसा क्या हो गया जो आप इस तरह की बातें कर रहे हैं। तो पीनान उसके किसी भी बात का जवाब नहीं देता।
तो बुरिन को पीनान का ऐसा बिहेवियर बहुत ही अजीब लगता है कि जो बंदा अपनी खुशियों से ज्यादा नाम की खुशियों को इम्पोर्टेंट देता था, आज वो उसी को इग्नोर करके अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहा है। दूसरी तरफ नाम कौन से मिलती है और उससे पूछती है कि आखिरकार प्यार कैसे होता है। तो कौन कहता है जैसे मैं तुमसे प्यार करता हूँ वैसे ही प्यार होता है। तो नाम कहती है मजाक करना बंद करो और मुझे बताओ कि प्यार कैसे होता है। तो कौन कहता है प्यार किया नहीं जाता बल्कि हो जाता है। जब आपको किसी से प्यार होता है तो आपको उसकी खुशी में अपनी खुशी दिखाई देती है, जब वो उदास होता है तो आप भी उदास होते हो।
आप जिससे प्यार करते हो उसकी खुशी के लिए किसी भी हद से गुजरने के लिए तैयार होते हो। जब भी आप उसके करीब जाते हो तो आपका दिल
जोरों से धड़कने लगता है और फा ये सारी बातें बोलने टाइम सिर्फ गेम के बारे में ही सोच रहा होता है। तो नाम समझ जाती है कि कौन के दिल में भी गेम को लेकर फीलिंग्स पैदा होने लगी है और वो उससे प्यार करने लगा है, पर कौन इस बात को मानने के लिए तैयार ही नहीं होता और वो उसे ये कहता है कि गेम उसकी एक अच्छी दोस्त है, इसके अलावा कुछ भी नहीं। पर नाम को तो पता होता है कि कौन के दिल में तो गेम के लिए फीलिंग्स आने लगी है। आगे नाम भी कौन की सारी बातें सुनकर सोच में पड़ जाती है कि कहीं उसे पी नान से प्यार तो नहीं हो गया। आगे नाम कौन को उस बंदे के बारे में बता देती है और उस चाबी के बारे में भी, और वो कौन को कहती है कि वो उसके घर जाकर इस लॉकर के बारे में पता लगाए कि आखिरकार इस लॉकर के अंदर क्या है। तो कौन कहता है क्या तुमने इस बारे में पी नान को बताया? तो नाम कहती है मैं पी नान को इस बारे में बताना चाहती थी लेकिन वो बहुत ही टेंशन में थे जिस वजह से मैंने नहीं बताया, इसलिए मैं चाहती हूँ कि तुम इस बारे में मेरे लिए पता लगाओ। तुम्हें पता है ना कि मैं अपने घर नहीं जाती क्योंकि जब भी मैं अपने घर जाती हूँ तो मुझे वही सारी बातें याद आने लगती है। तो कौन कहता है ठीक है मैं तुम्हारा ये काम कर दूंगा। आगे कौन डरते डरते भगवान को याद करते करते नाम के घर जाता है ताकि वो उस लॉकर को ढूंढ सके कि उस लॉकर के अंदर ऐसा क्या है जो उस बंदे ने उसे वो चाबी दी। और वो हर जगह उस लॉकर को ढूंढने लगता है पर उसे कहीं भी वो लॉकर नहीं मिलता। दूसरी तरफ चांद कौन को देख लेता है इस घर में आते हुए तो वो उसे मारने की कोशिश करने लगता है, लेकिन तभी वहाँ पर कुछ मेड आ जाती है जिस वजह से चांद ये नहीं कर पाता और कौन भी चुपचाप उस घर से निकल जाता है क्योंकि उसे उस घर में कोई भी लॉकर नहीं मिलता और उस बारे में वो नाम को भी बता देता है। आगे पीनान के को अपने साथ डिनर पर लेकर जाता है ताकि वो उसके साथ अपनी जान पहचान बढ़ा सके। तो के को ये सब देखकर बहुत ही अच्छा लगता है क्योंकि वो तो पहले ही पीनान को पसंद करती है और वो मौके ढूंढ रही थी पीनान के करीब जाने के, और अब तो पीनान उसे खुद ही लाइन दे रहा होता है तो वो बहुत ही खुश होती है। इधर कौन उन दोनों को रेस्टोरेंट में देख लेता है और वो उन दोनों की फोटो क्लिक कर लेता है ताकि वो नाम को इस बारे में बता सके। आगे वो दोनों डिनर कर रहे होते हैं कि तभी वहाँ पर फोंग आ जाता है और उन दोनों को एक साथ डिनर करते हुए देख लेता है। तो के जब पीनान के पापा को देखती है तो वो उसे हेलो करने के लिए जा ही रही होती है कि तभी पीनान उसे कहता है इसकी कोई जरूरत नहीं है, तुम आराम से बैठकर खाना खाओ। और पीनान ये कहकर अपने पापा से मिलने के लिए चला जाता है। आगे फोंग अपने बेटे से पूछता है कि क्या वो के को डेट कर रहा है, तो पीनान इस बात का कोई जवाब नहीं देता, उल्टा अपने पापा पर इल्जाम लगाने लगता कि उन्होंने फिर से नाम को जान से मारने की कोशिश की। तो फोंग यहाँ पर अपने बेटे को समझाने की कोशिश करता है कि उसने नाम पर कोई भी हमला नहीं करवाया, पर पीनान अपने पापा की एक बात भी नहीं सुनता और कहता है मैं आपके रग रग से वाकिफ हूँ, अगर आपने फिर से नाम को चोट पहुँचाने की कोशिश की तो याद रखिएगा कि मैं आपका काला चिट्ठा सबके सामने ला दूंगा। और पीनान ये कहकर वहां से चला जाता है और फोंग देखता ही रह जाता है क्योंकि उसने नाम पर हमला नहीं करवाया होता है बल्कि अदिस ने करवाया होता है, पर पीनान को इस बारे में कुछ भी पता नहीं होता। दूसरी तरफ कौन नाम को पीनान और के के डेट के बारे में बता देता है। जब नाम उन दोनों को इतने करीब देखती है तो उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। आगे पीनान नाम को कुछ दिनों तक अवॉइड करता है, ना ही वो उससे मिलता है और ना ही उसे अपनी शकल दिखाता है। तो बेचारी नाम हमेशा पीनान का इंतजार करती रहती है पर पीनान उससे मिलता ही नहीं, तो बेचारी और परेशान हो जाती है। अगले दिन पीनान घर में खाना बना रहा होता है तो नाम पीनान को घर में देखकर बहुत ही खुश होती है और वो जाकर उसे हग कर लेती है और कहती है पीनान मैंने तुम्हें बहुत ही मिस किया, आपको पता है कितने दिनों से आपको मैंने नहीं देखा। तो पीनान कहता है मैंने भी तुम्हें बहुत मिस किया। आगे नाम पीनान के साथ अपनी खुशियों को सेलिब्रेट कर ही रही होती है कि तभी उसकी खुशियों को आग लग जाती है जब वो के को उसकी बेटी के साथ अपने घर में देखती है, क्योंकि पीनान ने उन दोनों को अपने घर में डिनर के लिए बुलाया होता है। और यहाँ पर पीनान उन दोनों को कुछ ज़्यादा ही इंपॉर्टेंस दे रहा होता है उसे छोड़। और ये बात नाम को बिल्कुल भी हजम नहीं हो रही होती और पीनान ये सब नोटिस कर रहा होता है कि नाम को ये सब बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा, पर वो जानबूझकर और नाम को दिखाने के लिए उन दोनों की कुछ ज़्यादा ही फिक्र करता है और उन दोनों के साथ कुछ ज़्यादा ही बॉन्डिंग बनाने की कोशिश करता है। और नाम को ये सब देखकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है क्योंकि पास्ट में पीनान के लिए बस वही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी, लेकिन अब उसकी इंपॉर्टेंस बदल रही होती है और नाम को यही बात हजम नहीं हो रही होती और इसी वजह से उसके गले से खाना भी नहीं उतरता और वो अपने कपड़े पर पानी गिरा लेती है और वो बहाना बनाकर वहाँ से चली जाती है।